नमस्कार दोस्तों, JEE Main 2024 में जो स्टूडेंट्स 3 लाख तक ऑल इंडिया रैंक पर हैं, उनके लिए डिफेंस फोर्सेस Navy में परमानेंट कमीशन्ड ऑफिसर बनने का सुनहरा अवसर है। Prince NDA Academy, Prince Education Hub से मैं डॉक्टर पीयूष सुंडा और मेरे साथ हैं पवन कुमावत सर।
नमस्कार सर।
स्वागत है सर आप।
नमस्कार।
हमने एक वीडियो जारी किया था TES technical entry scheme Indian army, और वहां हमने कहा था कि 2,50,000 तक की रैंक वाले बच्चे वो फॉर्म भर सकते हैं।
2,50,000।
बहुत सारे बच्चों ने प्रिंस के उस वीडियो को देख के TES के लिए अप्लाई किया और भविष्य में उनमें से कई बच्चे डिफेंस फोर्सेज इंडियन आर्मी में कमीशन्ड ऑफिसर बनने वाले हैं।
Yes sir.
आज के दिन हमने JEE Main की ऑल इंडिया रैंक 2.5 लाख से बढ़ाकर 3 लाख कर दी है।
इसमें 3,20,000 तक भी चांस है।
3 लाख का मैं आइडिया दे रहा हूं इस साल का लगभग। अगर 3 लाख तक आपकी ऑल इंडिया रैंक है JEE Main 2024 में, तो आपके लिए NIT से बढ़कर बड़ा, बड़ा ही नहीं बहुत बड़ा अवसर आज के वीडियो में है। बने रहे हमारे साथ। बढ़ते आगे, 10+2 BTech cadet entry scheme permanent commission है, टेम्परेरी भर्ती नहीं है भाई साहब। और कोर्स जनवरी 25 में शुरू हो जाएगा।
2025।
Navy बीटेक इंजीनियरिंग का ही कोर्स वहां पे है, इंजीनियरिंग भी बच्चा वहां करेगा। अब इसमें हम आगे देखें, पवन सर बढ़ाएं, आप आगे बताएं, डेट्स वगैरह बताएं,
जी सर। हाँ, तो इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स की हम बात करें, 6 जुलाई से फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो गया है। 6 जुलाई से लेके 20 जुलाई तक आप अप्लाई कर सकते हैं।
बहुत कम टाइम बचा है जी।
लास्ट 20 जुलाई को आप शाम को 6 बजे तक अप्लाई कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यहाँ पे कोई चार्ज नहीं है।
No fees, free.
Girls boys दोनों के लिए है और इसका कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है, फ्री है
फौज का मामला है इसलिए सब कुछ फ्री है, अन्यथा तो 1000-2000 रुपए ले चलते इसमें ले पड़ते ये
बिल्कुल जी। और अप्लाई करने के लिए आपको join Indian Navy
.gov.in।
.in.
तो इंडियन आर्मी TES BTech से एक सिलेक्टेड बच्चा बीटेक करके डिफेंस फोर्सेज में डायरेक्ट लेफ्टिनेंट Lieutenant बन जाता है, और नेवल बीटेक से वहां जो पद मिलता है वो भी समकक्ष पद होता है, लेकिन उसका डेजिग्नेशन है वो सब लेफ्टिनेंट सब लेफ्टिनेंट का रहता है।
Yes sir.
मीन्स फौज में डायरेक्ट कमीशन्ड ऑफिसर वो बच्चा बन जाता है। तो बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। जिन भी बच्चों ने JEE Main 2024 दी है या JEE Main 2025 जो भविष्य में देंगे, सब तक इस वीडियो को शेयर करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट अवसर बच्चों के पास है।
अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आ गई, शॉर्ट लिस्टिंग होगी JEE Main की कॉमन rank के अनुसार, लेकिन उससे पहले आपके पास क्या होना चाहिए पवन सर?
Yes sir ji,
थोड़ा मसाला एक्स्ट्रा होना चाहिए आपके पास।
eligible, yes sir, एलिजिबल होने के लिए एटलीस्ट 70% in PCM, physics, chemistry, maths, तीनों में एटलीस्ट 70% आपके होने चाहिए एग्रीगेट, और 50% इंग्लिश। यहाँ इंग्लिश का वेटेज है, पिछली बार टीएस में नहीं था, बट इसमें इंग्लिश का वेटेज है एटलीस्ट 50%, 10th या 12th दोनों में किसी में भी है।
अगर किसी की इंग्लिश कमजोर भी है तो 10th 12th में किसी में भी 50% है तो चलेगा।
और जी
और फाइनली जो रैंक बनेगी, मेरिट बनेगी, वो JEE Main के अनुसार बनेगी।
JEE Main 2024 का जो आपका, हाँ उसी के आधार पे।
अब यहाँ आप देख रहे हैं कि लास्ट ईयर्स में क्या रहा था, ये बैच ज्वाइनिंग का है।
यस सर,
जुलाई में 2024 में जिस बैच ने ज्वाइन किया है वहां एग्जीक्यूटिव ब्रांच में 3,20,000 वाले बच्चे की एंट्री थी और टेक्निकल में 3,20,000 तक की एंट्री थी।
दोनों में सेम था सर।
मीन्स मैंने कहा 3 लाख 3 लाख से ऊपर के बच्चे भी भर सकते हैं, उनको भी हो सकता है मौका मिल जाए। और इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड पे। एज कितनी होनी चाहिए?
सर
जवान चाहिए, जवान अफसर, बूढ़ा नहीं, छोटा सा बच्चा चाहिए जो टैलेंटेड हो और फौज के लिए बहुत कुछ कर सके, देश के लिए बहुत कुछ कर सके।
यस सर, बच्चा होगा तभी सीख पाएगा, वरना तो सेना बदलने लग जाएगा वो।
जी तो इधर आ गया Navy B.Tech में आपकी डेट ऑफ बर्थ अप्लाई के लिए इसके बीच में होनी चाहिए।
2 जुलाई 2005 से 1 जनवरी 2008 के बीच में होनी चाहिए।
और उसके साथ ही ये लिखा है एज मिनिमम 16.5 साल, लेकिन 16.5 साल अभी नहीं, 1 जनवरी 2025 को बच्चे की ज्वाइनिंग की डेट रहेगी एसएसबी इंटरव्यू के बाद, तब 16.5 साल का बच्चा होना चाहिए।
ये 2000 बाद
मतलब आज के दिन जो बच्चा 16 साल का है वो बच्चा अप्लाई कर सकता है।
कर सकता है। Yes sir,
highest as आपका 19।
19.5 ज्वाइनिंग का है और आज की डेट में 19 साल का होना चाहिए।
तो ये मेरे को लगता है पवन सर ये गड़बड़ लिख दिया, 19 ईयर 6 डेज गड़बड़ लिख दिया, 6 मंथ है ये।
6 मंथ्स है, सॉरी 6 मंथ का है,
त्रुटि का समाधान स्वीकार करें, यहाँ 19 ईयर 6 मंथ, 19.5 साल का बच्चा होना चाहिए।
6 मंथ्स है।
चलें लास्ट में चले सर।
यस, अप्लाई करने का प्रोसीजर क्या है, जैसे कि पहले भी बताया था, आपको डायरेक्टली ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। ज्वाइन इंडियन आर्मी का जो,
ऑफलाइन नहीं है, ऑफलाइन अवसर है ही नहीं।
ज्वाइन Indian Navy का जो साइट है उस पर ऑनलाइन बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट डेटा आपसे फिल कराएंगे, जैसा कि 10th का मार्कशीट है, 12th का मार्कशीट है और मेन आपका जो JEE का जो भी आपका मार्कशीट आया है CRL का, JEE mains का, वो आपको अपलोड करना है।
main का रैंक लिस्ट आपको अपलोड करना होगा और वो अपलोड करने,
और एक आईडी प्रूफ के लिए आप आधार कार्ड लगा सकते हैं।
आप देख सकते हैं सिलेक्शन कैसे होगा। Naval headquarter जो बच्चे अप्लाई करेंगे उनमें से शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी रैंक के अनुसार। Minimum cut off rank JEE main की उसमें बताई जाएगी। वो कितनी रहती है? लास्ट ईयर 3,20,000 थी, अपन के इस साल बढ़ेगी तो 3 लाख के आसपास हो सकती है, 3 लाख प्लस माइनस।
तो लमसम 3 लाख वाले बच्चे का आराम से हो जाएगा, हो जाएगा।
उससे संबंधित सब बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। कॉमन रैंक लिस्ट जो JEE Main की है उसके आधार पर शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और शॉर्ट लिस्ट करके उन बच्चों के बेंगलोर, भोपाल, कोलकाता, विशाखापट्टनम में एसएसबी के इंटरव्यू होंगे।
और सितंबर 2024 से ये शुरू हो जाएंगे सर।
सितंबर से तो इंटरव्यू शुरू हो जाएंगे, मीन्स 20 जुलाई आवेदन की तिथि है। उसके ठीक बाद में कुछ ही दिनों में आपकी मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी, कॉल लेटर जारी हो जाएगा और उसके बाद अगस्त का आपके पास गैप है, सितंबर से इंटरव्यू शुरू हो जाएंगे।
जी एक महीने का टाइम मिलेगा।
अगस्त में आप सीधे Prince NDA academy SSB interview के लिए चले आए और स्पेशल लगातार बैच चलते हैं और उस अगस्त की एसएसबी इंटरव्यू के बाद में सितंबर में आ जाके एसएसबी का आप इंटरव्यू दें और सीधे बन जाए सेना में ऑफिसर।
Yes sir, लगातार बैच चल रहे हैं। Yes sir. और जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स हैं उनका जो रिजल्ट्स है वो या तो आपको ईमेल के माध्यम से मिलेगा या फिर आपके पास टेक्स्ट मैसेज आएगा। अब इसमें एक इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है,
वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है कि जितनी भी सूचनाएं मेल और मोबाइल नंबर पे ही दी जाती हैं भाई साहब, इसलिए मेल और मोबाइल नंबर में आवेदन करने के बाद कोई भी चेंज नहीं करना।
नहीं करना।
ऐसे कई केसेज हमारे पास आते हैं कि सर मैंने मोबाइल चेंज कर दिया था, मेल चेंज कर दी थी, प्रोसेस उनका वहीं अटक जाता है।
Yes sir.
तो मेल पे आपको मोबाइल पे सूचना आएगी कि एसएसबी इंटरव्यू में भाई साहब आपको कब आना है, कहाँ पे आना है।
हाँ,
और ये इधर आगे Prince NDA Academy की ऑफिसर्स की फौज, 11 ब्रिगेडियर और कर्नल रैंक के अधिकारी, मैं दावा कर सकता हूं देश की किसी भी कोचिंग में नहीं मिलेंगे।
एक साथ नहीं मिलेंगे।
एक साथ की करें तो आप ऐसे तो सालों आते गए जाते गए तो जोड़ते जाओगे तो कहां मिलेंगे।
हाँ <laughs> एक साथ नहीं मिलेंगे। <laughs> हाँ, एक साथ नहीं मिले, एट ए टाइम इतने सारे एक साथ नहीं मिलेंगे।
11 ब्रिगेडियर कर्नल कोमोडोर रैंक के officers Prince NDA academy, Prince Sainik school Sikar Rajasthan में बच्चों को एसएसबी के लिए तैयार कर रहे हैं, एनडीए के लिए तैयार कर रहे हैं, टीएस के लिए तैयार कर रहे हैं, एफकेट के लिए तैयार कर रहे हैं, Navy बीटेक के लिए तैयार कर रहे हैं, सीडीएस के लिए तैयार कर रहे हैं।
सीडीएस के लिए
और इन्हीं का नतीजा है कि गर्ल्स में AIR first rank NDA में, AIR 18th rank girls में, ओवरऑल AIR 19th rank पे रैंक प्रिंस की है। और न केवल रैंक पे रैंक है बल्कि एक साल में 30 एसएसबी रिकमेंडेड कैडेट्स Prince NDA academy ने दिए और इस साल का आंकड़ा उससे भी बहुत ज्यादा जाने वाला है।
शुरू हो गए हैं, शुरू हो गए हैं,
एनडीए 153 की एसएसबी चल रही है और रोजाना खुशखबरी आ रही है।
रोजाना नहीं होगा। यस सर,
पवन सर, आपको तो रोजाना ही मिठाई का अवसर मिल रहा है, खा खा के मीठे भी बहुत हो जाएंगे और मोटे भी बहुत हो जाएंगे।
रोज सर।
ऐसा अवसर हमारे बच्चे अब चल रही एसएसबी की सीरीज में डेली इंफॉर्मेशन दे रहे हैं।
यस सर।
और इवन ये बात भी है कि वहां लोग से पहचानने भी लग गए
हाँ, अब जब बच्चों से बात करते तो एक ही बात कहते हैं, इस सेंटर पे हम 5 बच्चे हैं, इस सेंटर पे 6 बच्चे प्रिंस के हैं, पहले यही बोल देते हैं।
प्रिंस के, और वहां अधिकारी भी जानने लगे।
हाँ,
वहां अधिकारी भी जैसे पूछते हैं सैनिक स्कूल से कितने, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल से कितने, उसी तरीके से आजकल चर्चा चलती है कि प्रिंस से कितने बच्चे आए।
पहले जब बच्चा पास होता था तो उसे खुद से बात होती थी, अब जब बाहर आते हैं वो कह देते हैं कि प्रिंस के 3 बच्चे अंदर हैं, तो आइडिया हो जाता है कि हाँ 3 बच्चे रिकमेंड हो गए।
जी वेरी गुड। जी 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 जी।
जी
तो अब ये स्थिति है, ये सिलेक्टेड बच्चों की लिस्ट है। आप ये लिस्ट बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है और इस साल रिकॉर्ड ही नहीं महा रिकॉर्ड प्रिंस बनाएगी। और मैं कहना चाहूंगा जो भी बच्चे TES जिसका पिछला हमने वीडियो बनाया था उसकी एसएसबी प्रारंभ हो गई है।
हो गई है,
तो TS का भी जिन बच्चों का कॉल लेटर आया हुआ है वो स्पेशल एसएसबी कैप्सूल कोर्स 11 अधिकारियों के मार्गदर्शन में हर महीने 1 और 15 तारीख को शुरू होता है Prince NDA academy में, उसके लिए आ सकते हैं। TS के लिए इस टाइम एकदम धुआंधार एसएसबी की तैयारी चल रही है। जो बच्चे Navy B.Tech के लिए अभी अप्लाई करेंगे उनका जुलाई एंड से पहले ही उनका शेड्यूल आ जाएगा एसएसबी का। सितंबर से उनका एसएसबी शुरू होगा, अगस्त महीना पूरा उन बच्चों के पास रहेगा।
शुरू हो जाएगा।
मैं तो कहना चाहूंगा आईआईटी एनआईटी की तुलना में अगर इसको आप महत्व देते हैं तो कैरियर में देश सेवा, एक अधिकारी का जज्बा, एक अधिकारी का डेकोरम, इनका सबका महत्व है। और लाइफस्टाइल आईआईटी और एनआईटी से भी बेहतर हो सकती है, वो भी यहां तक की रैंक में।
जिसके 3 लाख रैंक है उसको तो वेट करने की जरूरत ही नहीं है, उसका तो डेफिनेटली कॉल आ ही जाएगा, तो उसको ज्वाइन कर लेना चाहिए।
जी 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 जी। तो उन बच्चों की जिनकी रैंक 3 लाख के अंदर है वो तुरंत अपना एसएसबी कैप्सूल कोर्स फॉर्म भरा और एसएसबी कैप्सूल कोर्स 18 जुलाई से Prince NDA academy में अभी लेटेस्ट शुरू होगा, वो ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर अगस्त महीने का एसएसबी को 1 अगस्त से एसएसबी कैप्सूल कोर्स आप शुरू कर सकते हैं।
1 अगस्त को शुरू कर सकते हैं।
आपका स्वागत है, अभिनंदन है। 2 वीक का special SSB course Prince NDA academy में होता है। तो पवन सर समापन करें उससे पहले 2 शब्द कहें। आजकल आपकी Prince NDA academy के चर्चे जोरों पे है, बड़ी प्रसिद्धि मिल रही है चारों तरफ
सर। यस सर, एक के बाद एक सिलेक्शन हो रहे हैं, और जहाँ भी देखें, चाहे आप सोशल मीडिया पे देखें, डेली कोई ना कोई पोस्ट आपको एनडीए की मिलेगी, और उसमें ऑलमोस्ट ये रहता है कि आज ये बच्चा रिकमेंड हुआ, आज ये बच्चा रिकमेंड हुआ, और देश के कोने कोने से बच्चे रिकमेंड हो हो रहे हैं।
और कोने कोने होने से बच्चे आ रहे हैं, रिकमेंड भी हो रहे हैं। और मैं कहना चाहूंगा एसएसबी में किसी इंस्टीट्यूट का एक बच्चा रिकमेंड होता है तो भी उपलब्धि मानी जाती है। यहाँ तो जब भी एसएसबी शुरू होते हैं डेली बच्चों की खबरें आ रही हैं कि आज वो रिकमेंड हो गया, आज वो रिकमेंड हो गया। और Prince NDA academy, Prince Sainik school no doubt देश की नंबर 1 एनडीए एकेडमी बन चुका है। एनडीए यूपीएससी की तैयारी के लिए एसएसबी आप चाहे एनडीए मानो, टीएस मानो, एफकैट, सीडीएस, Navy B.Tech, कोई भी एसएसबी हो, सबके लिए देश की पहली पसंद बन चुका है। आइए, स्वागत है, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।
जय हिंद।